नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल ड्रीम क्रिक गुरु में। आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है पीएसएल का फर्स्ट मुकाबला कराची किंग्स और क्वेटा ग्लैडिएटर्स के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हम वेन्यू के बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हो कराची नेशनल स्टेडियम में मुकाबला होने वाला है, जो कि एक अच्छा स्कोरिंग विकेट है। आपके लिए कुछ यहाँ पर विजुअल्स मैं अभी दिखा दूंगा। यहाँ पर बात करें तो टोटल 20 मुकाबले खेल, खेले गए हैं दोस्तों। इनमें से पहले बल्लेबाजी करने वाले ने 8 मुकाबले, वहीं सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 12 मुकाबले विन कर कर दिए हैं। यदि यहाँ पर एवरेज के बारे में बात की जाए तो एक सौ अड़सठ रन यहाँ पर एवरेज फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर रहा है। वहीं यदि हाईएस्ट टोटल के बारे में बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो 238 रन। इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि आपके लिए क्या हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिल सकता है। और लोएस्ट स्कोर भी 134 है, मतलब लोएस्ट स्कोर भी इतना कम नहीं है, मतलब एवरेज आपके लिए 150 से 170 तक स्कोर तो देखने को मिल ही सकता है। तो आप उसी अकॉर्डिंग अपनी टीम तैयार करने की कोशिश करिएगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों के बीच खेले गए हेड टू हेड मुकाबले के बारे में। तो देख आप यहाँ पर देख सकते हो टोटल 10 मुकाबले खेले गए, इनमें से कराची की हालत बहुत खराब है। जी हाँ दोस्तों, कराची की हालत बहुत ज़्यादा खराब है, मात्र 3 मुकाबले विन कर पाई है। वहीं यदि क्वेटा के बारे में बात करें तो 7 मुकाबले विन किए, मतलब एक तरफा टीम है क्वेटा की। आप यहाँ पर देख भी सकते हो जैसा कि आपके लिए अभी देखने को मिल रहा है। बात करें दोस्तों टीम न्यूज के बारे में, तो टीम न्यूज आपके लिए जो भी मिलेगी हमारे चैनल पर आपके लिए अपडेट कर दी जाएगी। तो प्लीज आप Telegram channel से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाके आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हो, क्योंकि आफ्टर टॉस आपके लिए सब कुछ हमारे Telegram channel पर ही मिलता है। तो प्लीज आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर दोनों ही टीमों की संभावित 11 बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, सबसे पहले कराची के बारे में बात करें तो शर्जील खान आपके लिए बाबर आजम के साथ ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। बाबर आजम तो वर्ल्ड, वर्ल्ड के बेस्ट बल्लेबाज हैं दोस्तों, किसी भी फॉर्मेट आप इन्हें खिला लीजिएगा, ये हमारे कोहली को भी टक्कर देते हैं। शर्जील खान थोड़े हिट एंड मिस वाले प्लेयर हैं, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं। उसके अलावा जियो क्लर्क नंबर 3 पर लगभग ये बल्लेबाजी करेंगे दोस्तों, ये इंग्लैंड के बल्लेबाज हैं और अच्छे बल्लेबाज हैं। उसके अलावा बात करें कॉलिन इंग्राम नंबर 4 पर बल्लेबाजी करेंगे, काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी इन्होंने रिसेंटली दोस्तों अभी की है, इससे पहले भी काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करते हुए नजर ये आ रहे हैं। नंबर 5 पर आपके लिए चैडविक बॉल्टन बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, अच्छे बल्लेबाज हैं दोस्तों, वेस्ट इंडियन बल्लेबाज हैं। इनका दोस्तों एवरेज है लगभग 30 रन से 35 रन। जी हाँ दोस्तों, इनके 30 से 35 रन इतनी इनकी दोस्तों क्षमता है, तो इतना ही स्कोर कर कर जाती है। बात बाकी बल्लेबाज काफ़ी शानदार हैं, तो आप चाहो तो इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डैनियल क्रिश्चियन अभी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आए हैं दोस्तों, आपने देखो ऑस्ट्रेलियन टी ट्वेंटी लीग में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर कर आए हैं डैनियल क्रिश्चियन, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, बल्लेबाजी हो या बॉलर हो। बॉलिंग में भी दोस्तों इन्होंने डेथ ओवर में काफ़ी ज़्यादा गेंदबाजी की और अच्छी खासी विकेट भी इन्होंने निकाले। मोहम्मद नबी हैं दोस्तों जो कि अफगानी गेंदबाज हैं, आपके लिए गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। हालांकि अब पहले जितनी बात नहीं रही इनकी, चाहे वो गेंदबाजी हो या बल्लेबाजी। इमाद वसीम आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाता है और ये अपने आप को प्रमोट भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये अपने आप को प्रमोट करते हैं नंबर 3 पर या 4 पर। आपने देखा, देखा भी होगा कि लास्ट सीजन में इन्होंने अपने आप को प्रमोट किया दोस्तों, और अभी इस अभी भी दोस्तों प्रमोट किया था जो बचे हुए मुकाबले हुए थे इस साल। चलिए बात करते हैं यहाँ पर। उसके अलावा असद इकबाल, असद इकबाल आपके अच्छा ऑप्शन हो जाता है। वकास मोहम्मद है और मोहम्मद आमिर। मोहम्मद आमिर के बारे में तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। जबकि बात करें वकास मसूद के बारे में, मसूद आपके लिए इंपोर्टेंट गेंदबाज हो जाता है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा असद इकबाल आपके लिए अच्छा ऑप्शन है, आप असद इकबाल को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों ये आपके लिए बेंच पर बैठे हुए नजर आ जाएंगे, इनमें से कोई भी खेलेगा या दोस्तों कोई भी चेंजेस होगा तो आपके लिए अपडेट हमारे Telegram channel पर ही मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं यहाँ से दोस्तों क्वेटा की संभावित ग्यारह के बारे में। क्वेटा की संभावित ग्यारह के बारे में बात करें तो क्रिस गेल आपके लिए टॉम बेंटन के साथ बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। दोस्तों टॉम बेंटन बहुत शानदार बल्लेबाज हैं, इंग्लैंड के बल्लेबाज हैं दोस्तों, आमतौर पर अच्छी बल्लेबाजी ये करते हैं। क्रिस गेल को फर्क नहीं पड़ता कहाँ मुकाबले हो रहे हैं, क्या हो रहा है दोस्तों, यूनिवर्स बॉस है, इनका रिकॉर्ड आपने देखा भी होगा। लेकिन अब दोस्तों उम्र का जो तकाजा रहता है वो तो थोड़ा आपके लिए देखने को यहाँ पर मिल सकता है। उसके अलावा नंबर तीन पर कैमरून डेलपोर्ट आपके लिए बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, बहुत शानदार बल्लेबाज हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा एक से दो ओवर आपके लिए गेंदबाजी भी कर करे दे सकते हैं। सरफराज अहमद नंबर चार पर बल्लेबाजी करेंगे, आजम खान नंबर पांच पर। जी हाँ दोस्तों, सरफराज अहमद के बारे में एक बात आपके लिए मैं ऑलरेडी क्लियर कर देना चाहता हूं कि अपने आप को बल्लेबाजी दोस्तों क्रम में नीचे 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 करते चलते हैं। आजम खान को इनसे ऊपर बल्लेबाजी के लिए भेजा जा सकता है। बेन कटिंग है दोस्तों, अच्छे हिटर हैं और अच्छी बल्लेबाजी अभी इन्होंने भी रिसेंटली ऑस्ट्रेलियन टी ट्वेंटी लीग में की थी। मोहम्मद नवाज हैं, आपके लिए इंपोर्टेंट ऑप्शन हो जाता है यहाँ पर गेंदबाजी का भी। अभी अच्छी खासी गेंदबाजी इन्होंने दोस्तों जो सीरीज हो रही थी अफ्रीका के अगेंस्ट उसमें भी इन्होंने की थी। उसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हो कैस अहमद इंपोर्टेंट गेंदबाज हो जाते हैं दोस्तों, अच्छी खासी इनके पास स्पिन है। अब दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे कि विकेट कितना स्पिन यहाँ पर कर रही है, उसके अकॉर्डिंग टीम तैयार करेंगे। तो प्लीज आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस हमें तभी पता चलेगा कि गेंदबाजी गेंद के पिच कैसा बिहेव कर रही है, स्पिनर्स के लिए मदद कर रही है या फास्टर के लिए। अभी तो दोस्तों न्यूटन विकेट बता रहे हैं कि आपके लिए दोनों के लिए सेम यहाँ पर खेलती हुई विकेट आ जाएगी, ना ज़्यादा स्पिनर के लिए ना फास्टर के लिए। अब बात करें मोहम्मद हसनैन, शानदार गेंदबाज हो जाते हैं तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा नीसम शाह आपके लिए इंपॉर्टेंट गेंदबाजी, उस्मान खान सैनवारी ये आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट गेंदबाज हो जाते हैं। हालांकि उस्मान खान की और दोस्तों मोहम्मद आमिर के बारे में मैंने आपके लिए बता देता हूं कि ये दोनों ही दोस्तों जो अभी रिसेंटली टूर्नामेंट हुआ था, शायद बांग्लादेश टी ट्वेंटी लीग हुआ था, उसमें इन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया था और इनकी काफ़ी ज़्यादा ठुकाई भी हुई थी। तो आप इतना हाईलाइटर लेकर भी इन्हें मत चलिएगा दोस्तों, जो इसमें यंग बॉलर रहते हैं वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर कर देते हैं। लेकिन दोस्तों अनुभव भी कोई चीज़ होती है, तो उस हिसाब से हम उस कॉम्बिनेशन को तैयार करने की कोशिश करेंगे। चलिए बात करते हैं यहाँ पर हमारी dream 11 team के बारे में। दोस्तों यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक काफी इंपॉर्टेंट होता है, तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें और मेरा मोटिव भी बढ़ता है। दोस्तों मैंने वीडियो की क्वालिटी चेंज नहीं की, बस आप अपनी दोस्तों चेंज हो गए हो ना। हमने वीडियो को क्वालिटी चेंज की दोस्तों, ना हमने बिनिंग में कमी की, अच्छी खासी बिनिंग कर रहे हैं, लेकिन आप बदल गए हो, आप वीडियो को नहीं देखते हो ध्यान से, इसलिए दोस्तों आप ऐसे बोलते हो, सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में बात करें। विकेट कीपिंग सेक्शन में चैडविक वॉल्टन आपके लिए शानदार ऑप्शन हो जाता है, तो हम यहाँ पर चैडविक वॉल्टन को अपनी टीम में ट्राई करेंगे। सरफराज अहमद के बारे में आपके लिए मैं बता चुका हूँ। आजम खान बल्लेबाज अच्छे हैं दोस्तों, लेकिन बल्लेबाजी क्रम काफी नीचे है, इस वजह से मैं इन्हें अपनी टीम में ट्राई नहीं कर रहा हूं। अब बात करते हैं बल्लेबाजी सेक्शन की। बल्लेबाजी सेक्शन बाबर आजम आपके लिए one of the best choice होने वाली है। उसके अलावा आप क्रिस गेल को ट्राई कर सकते हो, कॉलिन इंग्राम ये भी अच्छे ऑप्शन है, टॉम बेंटन। तो ये दोस्तों यहाँ पर टॉम बेंटन को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। और दोस्तों मैं यहाँ पर कैडेट इशू फेस कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, कैडेट इशू मैं फेस कर रहा हूँ पहले ही मैच से, तो आप यहाँ पर कैडेट इशू फेस नहीं करना चाहते हो तो माई फैब इलेवन डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, डाउनलोड कर कर आपके लिए Raj123 code जरूर डालना है। जी हाँ दोस्तों, कोड डालना बिल्कुल मत भूलिएगा। कोड डालोगे तो आपके लिए यहाँ पर पचास रुपये कैश बोनस मिलेगा और फ्यूचर में भी आपके लिए काफ़ी सारे लाभ यहाँ पर मिलते रहेंगे। दोस्तों इसमें खेलने के लाभ आपके लिए लो एंट्री फीस, उसके अलावा एक से दो मिनट में बैंक विड्रॉ मिल जाएगा और दोस्तों आपके लिए लो कंपटीशन और कैडेट इशू का फेस नहीं करना पड़ेगा। तो इतने सारे लाभ मिल रहे हैं, तो आप एक बार जरूर ट्राई कर कर इसको देखिएगा। इसमें कैडेट दोस्तों कैडेट आप यहाँ पर देख सकते हो एंट्री फीस का बावन सौ उनहत्तर आपके लिए dream 11 में अट्ठाईस सत्तावन सौ पचास रुपए की मिलेगी। ये दोस्तों सत्ताईस सौ चालीस लगभग छब्बीस सौ में ज्वाइन होगी, क्योंकि पाँच percent cash bonus. Cash bonus के बारे में भी बता देता हूँ, आप फर्स्ट टाइम यदि एक हज़ार ज्वाइन करते हो तो एक हज़ार हमारी तरफ से, जी हाँ, तो दो हज़ार आपके लिए मिलने वाला है। तो आप एक बार जरूर ट्राई करिएगा। आप एक से लेके पाँच हज़ार तक कितना भी डिपॉजिट करते हो हम उसका आपके लिए डबल देंगे। तो आप एक बार जरूर इसे ट्राई करिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, डाउनलोड कर कर आपके लिए Raj123 code जरूर डालना है। जी हाँ दोस्तों, Raj123 code डालोगे तो आपके लिए यहाँ पर पचास रुपए कैश बोनस हमारी तरफ से मिल जाएगा। उसके अलावा आपके लिए यहाँ पर इंपोर्टेंट ऑप्शन कैमरून डेलपोर्ट हो जाते हैं। अब दोस्तों आपको ट्राई करना है, आपको क्रिस गेल को ट्राई करना है, कॉलिन इंग्राम को। यदि आप थोड़ा क्रेडिट मैनेज करोगे तो आप क्रिस गेल को ट्राई कर पाओगे, अदरवाइज आप कॉलिन इंग्राम के साथ जाना पसंद करोगे। मैं यहाँ पर क्रिस गेल के साथ जा रहा हूँ। कॉलिन इंग्राम का अच्छा फॉर्म रहा था रिसेंटली दोस्तों, काफी अच्छी बल्लेबाजी इन्होंने की थी। अब बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों इमाद वसीम आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाते हैं, डेनियल क्रिश्चियन है, मोहम्मद नबी है, बेन कटिंग है दोस्तों। और यहाँ पर ऑप्शंस के बारे में बताऊं तो मोहम्मद नवाज है, तो नवाज को मैं अपनी टीम में यहाँ पर ट्राई करूंगा क्योंकि अच्छे गेंदबाज हैं और एक अच्छे कैरेट मैनेजर भी ये हैं। उसके अलावा बात करें इमाद वसीम को मैं ट्राई करूंगा, बेन कटिंग को मैं ट्राई करूंगा। अब दोस्तों मुझे ट्राई करना है यहाँ पर डेनियल क्रिश्चियन को। अब डेनियल क्रिश्चियन को मैं ट्राई कैसे करूंगा उसके बारे में आपके लिए मैं यहाँ पर बता देता हूं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जाऊंगा बल्लेबाजी सेक्शन में और यहाँ पर मैं कैमरून डेलपोर्ट को अपनी टीम में मिस करूंगा। हालांकि बल्लेबाज अच्छे हैं दोस्तों, एक आध दो ओवर गेंदबाजी कर कर दे सकते, लेकिन डेनियल क्रिश्चियन इनसे ज़्यादा इंपोर्टेंट मुझे लग रहे हैं। यदि आपको नहीं लगते इनसे ज़्यादा इंपोर्टेंट तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर डेनियल क्रिश्चियन को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। अब बात करते हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की। बॉलिंग सेक्शन के बारे में बात की जाए तो मोहम्मद आमिर और मोहम्मद हसनैन, तो मोहम्मद हसनैन को तो बिल्कुल डेफिनेटली मैं अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूँ। अब मोहम्मद आमिर को यदि आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो। मैं फिलहाल की स्थिति में ट्राई करूंगा क्योंकि गेंदबाज काफी अच्छे हैं दोस्तों। भले दोस्तों इतना अच्छा परफॉर्मेंस रिसेंटली बांग्लादेश की टी ट्वेंटी में नहीं किया हो, लेकिन गेंदबाज काफी अच्छे हैं। हसनैन के बारे में दोस्तों आपके लिए बता दूं कि एक काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं और डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है, तो डेथ ओवर में ज़्यादा गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद आमिर दो अपने ओवर डेथ ओवर में फेंकेंगे और दो ओवर दोस्तों शुरुआत में फेंकते हुए नजर आ जाएंगे। कैस अहमद दोस्तों एक स्पिनर हैं, आप चाहो तो इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अच्छी गेंदबाजी ये करते हैं। यमीन है दोस्तों, इतनी अच्छे गेंदबाज नहीं है। इलियास को खिलाएंगे या नहीं खिलाएंगे उसके बारे में अपडेट आपके लिए हमारे Telegram channel पर अपडेट कर दी जाएगी। उसके अलावा बात करें दोस्तों यहाँ पर मसूद है, मसूद आपके लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो जाते हैं। और बात करें दोस्तों यहाँ पर आपके लिए उस्मान खान सेनवारी और नीसम शाह, आप इन दोनों में से एक किसी को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उस्मान खान सेनवारी दोस्तों लेफ्ट आर्म गेंदबाज है, अच्छी गेंदबाजी करते हैं और दोस्तों डेथ ओवर में ज़्यादातर गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। नीसम शाह भी दोस्तों अच्छे गेंदबाज हैं, आप इन्हें भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। लास्ट दोस्तों जो हुआ था, जी हाँ दोस्तों लास्ट यहाँ पर पीएसएल हुआ था, इसमें उन्होंने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी, तो आप यहाँ पर इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर डेल स्टेन खेलेंगे या नहीं खेलेंगे अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिल जाएगी। फिलहाल की स्थिति में दोस्तों मैं यहाँ पर नीसम शाह को अपनी टीम में ट्राई करूंगा। आप चाहो तो उस्मान खान सेनवारी को ट्राई कर सकते हो, सेनवारी अच्छे गेंदबाज हैं, ये नहीं बोल रहा गेंदबाज खराब है, लेकिन रिसेंटली इतना अच्छा परफॉर्मेंस इनका नहीं रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात की जाए तो बाबर आजम आपके लिए one of the best option हो जाता है as a captain vice captain. उसके अलावा बात की जाए क्रिस गेल आपके पास अच्छा ऑप्शन है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और दोस्तों आपके लिए डेनियल क्रिश्चियन और बेन कटिंग, ये कुछ ऑप्शन यहाँ पर हैं। चार ऑप्शन मैंने अवेलेबल कर दिए हैं दोस्तों, और मैं जो भी अपने फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे वो टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।